यह पर हमने दो प्रक हाट की डाले ली यह वुरत की डाल मैंने चिल्क के साहथ लिए अगर आपको चिलके नहीं चाहिए तो आप बिना चिलके वाली भी दाल ले सकते हों यहाँ पर मैंने मुंग डाल ले लिए मुंग डाल आपको चिलके वाली ही मुंग डाल लेनी है इसके चिलके जो है आपको बिलकुल भी सेपरेट नहीं करने है दाल में से और यहाँ पर यहाँ पर यह जो उरत की डाल है उरत की डाल के जो चिलके है वो हमें पूरे निकाल दे और यहां पर आप देख रहे हो जो चिलके मैंने पूरे उतार दिये हैं और यहां पर आप देख रहे हो जो चिलके मैंने पूरे उतार दिये हैं यहां पर दोनों डाले मैंने मिक्सीब के जार में डाल दिये हैं मिक्सीब के जार में डाल कर हमें उसे सारा मसाला उसके अंदर यह हमें दर्दरिसी पीसनी है बहुत ज़गा फाइनली नहीं पीसनी है यहाँ पर मैंने ले लिए है अद्रक लेसुन और थोड़ा सा सॉल्ट डाल दिया है इसके अंदर सॉल्ट आप अपने हिसाब से ले सकते हो आपको कितना नमक चाहिए उसके हिसाब से आप सारे मसाले ल सब्सक्राइब करना है यहाँ पर मैं टाल दी है थोड़ासा चुम्राइम वाइस अपना ने clearing तरह यहां पर मैंने डाल दी यह पर सब्सक्राइब सारे देना है और यह सारी संगा पर मिडियम साइज का प्यार्इबट बनाओगे यह बहुत ही जाला टेस्टी बनती है और बहुत ही टेस्टी और यूनिक रेसिपी है ना ही आज तक आपके कभी देखी होगी तो ना ही कभी सुनी होगी तो ऐसी रेसिपी जो है आप अकसर गन पर ट्राइ किया किजिएगा अगर सब जिरोटी खाने का मन नहीं है अगर नाश्टे में बहुत खाके हो गए हो बोल तो यह रेसिपी आप ज़रूर ट्राइ किजिएगा कम महनक में बहुत ही अच्छी सी और बहुत यूनिक सी रेसिपी बनती है यह सारी चीजे हमें एक दूसरी के अंदर एक दूसरी के साथ अच्छे से मिक्स कर देनी है और 10-10 मिनिट के बाद इसके हम वड़े बनाएंगे अभी यहां पर मैंने यह सोडा डाल दिया है थोड़ा सा बस थोड़ा सा ही डालना है आपको बहुत ज़दा नहीं डालना है पिछे हमारे जो पकोड़े है बहुत ही क्रिप्स बनेंगे और यहां पर देख रहे हो आप पको पकोड़े बनके तयार हो चुके है आप चाहँ पकोड़े बना सकते हो वड़े बना सकते हो आपकी जो मरजी है जो इचा है उसकी साब बना सकते हो यहां पर हमारे गरम गरम पकोड़े बनके तयार है उसके साथ फुदी ने की चटनी चटनी की रेसिपी में अल्रेड़ी स् जोड़े शेयर किजिएगा और नच चानल पर नए हो तो चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं बूलना है अब किसी एक सब्सक्रीप्शन से एक लाइक से मुझे मोटिवेशन आता है और मैं नहीं नहीं ऐसी वीडियो आप ते ले लेकर आती हूँ तो एक लाइक करन बिल्कुल नहीं बूलना है एक सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं बूलना है कमेंट करके बता है आपको यह रेसिपिस कैसी लगी आपने कहा पर देखी है और ज़रे साशेयर किजिएगा ताकि नए नए वीडियो सब को मिले और हमारे जो फैमिली है और आगे बड़े तो ये था हमारा आज का वीडियो फिर मिलेंगे और नहीं रेस्पिस के साथ तब तक लिए बाबाई